Friends, welcome back to our YouTube channel. आज हम लोग इस वीडियो में SSC MTS में पूछे जाने वाले इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स और एंटोनिम्स के बारे में चर्चा करेंगे। यह वीडियो जो है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला वर्ड हमारा क्या है? प्रॉस्पेक्ट। प्रॉस्पेक्ट का मतलब होता है संभावना। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो प्रॉस्पेक्ट जो है एक हमारा नाउन होता है। इसका सिनोनिम जो है होप हो जाएगा, लाइकलीहुड हो जाएगा, एक्सपेक्टेशन हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनते हैं। प्रॉस्पेक्ट का एंटोनिम्स क्या होगा? व्यूलेसनेस हो जाएगा और हमारा डिमनेस हो जाएगा। ये सब जो है एंटोनिम्स बनेंगे। क्वेश्चन नंबर बारह नंबर वर्ड हमारा क्या है? अनप्रेसिडेंटेड। अनप्रेसिडेंटेड का मतलब होता है अभूतपूर्व, यानी जो चीज़ अनएक्सपेक्टेड होती है उसको हम लोग अनप्रेसिडेंटेड कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये हमारा एक एडजेक्टिव होता है। इसका सिनोनिम जो है अनएक्सपेक्टेड हो जाएगा, अनमैच्ड हो जाएगा, अनइक्वल्ड हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है नॉर्मल हो जाएगा, कॉमन हो जाएगा। अगला वर्ड हमारा क्या है? फॉरबियरेंस। फॉरबियरेंस की बात करें तो यह हमारा एक नाउन होता है। फॉरबियरेंस का मतलब होता है सहनशीलता, उसको हम लोग फॉरबियरेंस कहते हैं। इसका सिनोनिम्स क्या बनेगा? पेशेंस, सेल्फ कंट्रोल और जो है टॉलरेंस हो जाएगा, पेशेंस हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है इम्पेशेंस होगा। अगला वर्ड हमारा क्या है? नासेंट। नासेंट का मतलब होता है नवजात, उसको हम लोग नासेंट कहते हैं। और इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक एडजेक्टिव होता है। हम लोग नहीं कहते नासेंट चाइल्ड यानी नवजात बच्चा, तो वही है। और इसके सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? बडिंग हो जाएगा और हमारा ग्रोइंग हो जाएगा, डेवलपिंग हो जाएगा। ये सब जो है इसके इम्पोर्टेंट सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम्स क्या होगा? डेवलप्ड हो जाएगा, मैच्योर हो जाएगा, यानी जो पूरी तरीके से डेवलप हो चुका हो, मैच्योर हो चुका हो, बालक ना हो। अगला वर्ड हमारा क्या है? डिफाइल। डिफाइल का मतलब होता है अपवित्र करना, किसी चीज़ को करप्ट कर देना, उसको हम लोग डिफाइल बोलते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक वर्ब होता है। इसका सिनोनिम जो है करप्ट हो जाएगा, डिग्रेड हो जाएगा, डिस्क्रेट हो जाएगा। इसका एंटोनिम जो है ऑनर हो जाएगा, प्रेज हो जाएगा। अगला वर्ड हमारा है जोल्ट। जोल्ट का मतलब होता है ऐंठना यानी कन्वल्स करना। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक हमारा वर्ब होता है। जोल्ट का सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? कन्वल्स हो जाएगा, डिस्टर्ब हो जाएगा, जार हो जाएगा। ये सब जो है सिनोनिम्स बनेंगे। जोल्ट का एंटोनिम्स क्या होगा? काम हो जाएगा, कन्फ्रंट हो जाएगा।
अगला वर्ड हमारा क्या है? वर्बोज। वर्बोज का मतलब होता है जो बहुत बातूनी होता है, बहुत बात करता है, उसको हम लोग वर्बोज कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो वर्बोज जो है एक हमारा एडजेक्टिव होता है। इसका सिनोनिम जो है वर्डी हो जाएगा, गैबी हो जाएगा और हमारा सरकमलोक्वेटरी हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है कंसाइज हो जाएगा, सक्सिंट हो जाएगा और हमारा ट्रैंक्विल हो जाएगा। ये सब जो है इसके एंटोनिम्स बनेंगे। अगला वर्ड हमारा क्या है? हेरेटिक। हेरेटिक की बात करें तो ये इसका मतलब होता है नास्तिक। जो नास्तिक होता है उसको हेरेटिक कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो हेरेटिक जो है एक नाउन होता है। इसका सिनोनिम जो है स्कस्मैटिक हो जाएगा, अपोज अपोस्टेट हो जाएगा, पैगन हो जाएगा। ये सब जो है सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है बिलीवर हो जाएगा और हमारा फ्लोवर हो जाएगा। अगला वर्ड हमारा क्या है? कन्वर्ट। कन्वर्ट का मतलब होता है जो चीज़ गुप्त होती है उसको हम लोग कन्वर्ट बोलते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक एडजेक्टिव होता है। इसका सिनोनिम्स हिडन हो जाएगा, अंडर कवर हो जाएगा, सेक्रेट हो जाएगा। इसका एंटोनिम जो है ओपन हो जाएगा, नोन हो जाएगा। अगला वर्ड हमारा क्या है? कुडोज। कुडोज का मतलब होता है कि प्रशंसा करना, उसको हम लोग कुडोज कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक नाउन है। इसका सिनोनिम जो है अप्लॉज हो जाएगा, स्टीम हो जाएगा, प्रेज हो जाएगा। इसका एंटोनिम्स क्या बनेगा? डिसऑनर हो जाएगा और डिनाउंसिएशन हो जाएगा। अगला वर्ड हमारा क्या है? स्कैंडलस। स्कैंडलस का मतलब होता है अपमानपूर्ण। स्कैंडलस की बात करें तो ये हमारा एक एडजेक्टिव होता है। इसका सिनोनिम्स क्या हो जाएगा? डिसक्रेडिटेबल हो जाएगा, डिसरिप्यूटेबल हो जाएगा, डिसऑनरेबल हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है सिमली हो जाएगा। अगला वर्ड हमारा क्या है? एक्यूट। एक्यूट का मतलब होता है बरी करना, किसी को छोड़ देना, उसको हम लोग एक्यूट कहते हैं। एक्यूट के पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये हमारा एक वर्ब होता है। इसका सिनोनिम जो है अब्सॉल्व हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा, एक्सोनरेट हो जाएगा। इसका एंटोनिम्स क्या बनेगा? कन्विक्ट हो जाएगा। अगला वर्ड हमारा क्या है? रेट्रोग्रेड। रेट्रोग्रेड का मतलब होता है प्रतिगामी, उसको हम लोग रेट्रोग्रेड कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो रेट्रोग्रेड जो है एक एडजेक्टिव होता है। इसका सिनोनिम जो है रिग्रेसिव हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, डाउन हिल हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है पॉजिटिव हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है? परजीवरेंस। परजीवरेंस का मतलब होता है दृढ़ता। और इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो ये हमारा एक नाउन होता है। इसका सिनोनिम जो है परसिस्टेंस हो जाएगा, टेनासिटी हो जाएगा, डिटर्मिनेशन हो जाएगा। ये सब जो है इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम्स क्या होगा? इरिसोल्यूशन हो जाएगा।
अगला वर्ड हमारा क्या है? बैंकरप्ट। बैंकरप्ट का मतलब होता है दिला दिवालिया। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एडजेक्टिव होता है। इसका सिनोनिम्स क्या बनेगा? इंसॉल्वेंट हो जाएगा, बैंकरप्टेड हो जाएगा, फेल्ड हो जाएगा। ये सब जो है सिनोनिम्स बनेंगे। बैंकरप्ट का एंटोनिम्स क्या हो जाएगा? सॉल्वेंट हो जाएगा। अगला वर्ड हमारा क्या है? रिकरेंट। रिकरेंट का मतलब होता है आवर्तक। और इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो एडजेक्टिव होता है। इसका सिनोनिम जो है रिपीटेड हो जाएगा, रिकरिंग हो जाएगा और हमारा रिपीटेटिव हो जाएगा। ये सब सिनोनिम्स बनेंगे। इसका एंटोनिम जो है आइसोलेटेड हो जाएगा। अगला वर्ड हमारा क्या है? रिजम्पशन। रिजम्पशन का मतलब होता है पुनरारंभ करना, उसको हम लोग रिजम्पशन कहते हैं। रिजम्पशन के पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक नाउन होता है। इसका सिनोनिम जो है रीस्टार्ट हो जाएगा, रीस्टार्टिंग हो जाएगा, रीओपनिंग हो जाएगा। ये सब सिनोनिम्स बनेंगे। रिजम्पशन का एंटोनिम जो है सस्पेंशन हो जाएगा। अगला वर्ड हमारा क्या है? लेटेंट। लेटेंट का मतलब होता है निष्क्रिय, यानी जो कैसा हो, डॉर्मेंट हो, सुस्त, उसको हम लोग लेटेंट कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक एडजेक्टिव होता है। इसका सिनोनिम जो है डॉर्मेंट हो जाएगा, इनएक्टिव हो जाएगा, स्लगिश हो जाएगा और हमारा क्या हो जाएगा, सुपाइन हो जाएगा। ये सब जो है इसके। और हमारा एक ये दिया है क्विसेंट। क्विसेंट भी इसका सिनोनिम्स बनेगा। इसका एंटोनिम जो है मैनिफेस्ट हो जाएगा। अगला वर्ड हमारा क्या है? फॉरगो। फॉरगो का मतलब होता है किसी चीज़ को त्याग देना, रिनाउंस कर देना, उसको हम लोग क्या कहते हैं? फॉरगो कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक वर्ब होता है। इसका सिनोनिम जो है डू विदाउट हो जाएगा, गो विदाउट हो जाएगा, गिव अप हो जाएगा, रिनाउंस हो जाएगा, फॉरसेक हो जाएगा। ये सब जो है इसके सिनोनिम्स बनते हैं। इसका एंटोनिम्स क्या हो जाएगा? कीप हो जाएगा। अगला वर्ड हमारा क्या है? एफ्यूलेंट। एफ्यूलेंट का मतलब होता है जो बहुत धनी होता है, अमीर होता है, उसको हम लोग एफ्यूलेंट कहते हैं। इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यह एक एडजेक्टिव होता है। इसका सिनोनिम जो है वेल्दी हो जाएगा, रिच हो जाएगा, प्रॉस्पेरस हो जाएगा। ये सब सिनोनिम्स बनते हैं। इसका एंटोनिम जो है पुअर हो जाएगा।